Hi everybody, welcome back to our channel The Basic Knowledge. आज हम पार्ट थ्री डिस्कस करने वाले हैं Modern India History के, जो कि सिक्सटी वन से है। ठीक है, इससे पहले हम दो क्लास कर चुके हैं, पार्ट वन और पार्ट टू। अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। ठीक है, इसमें जितने भी सारे क्वेश्चन लिए गए हैं सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं जो कि बार बार रिपीट हो रहे हैं एग्जाम में, तो आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज का question. Who wrote the book Indian Home Rule? किसने ये बुक लिखी है जिसका नाम है इंडियन होम रूल? तो मोहनदास करमचंद गांधी जी ने लिखी है बुक इंडियन होम रूल। याद रखिएगा, एग्जाम में बहुत बार आया है इंडियन होम रूल नामक किताब को, ठीक है, गांधी जी ने लिखी है। बासठवां प्रश्न है, who was the founder of Arya Samaj? ठीक है, कौन आर्य समाज के फाउंडर हैं? ठीक है, ब्रह्म समाज के हैं राजा राममोहन रॉय, उसी प्रकार आर्य समाज के हैं स्वामी दयानंदा सरस्वती। याद रखिएगा, मूल शंकर है इनका नाम, ओरिजिनल नाम। और ये जो है स्वामी दयानंद सरस्वती, इन्होंने आर्य समाज जो है उसकी स्थापना की थी और ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। सिक्सटी थ्री नंबर का question, who was the viceroy of India when University Act 1904 was passed? जब यूनिवर्सिटी एक्ट 1904 पास्ट हुआ था उस टाइम में इंडिया के वाइसरॉय कौन थे? तो उस टाइम थे लॉर्ड कर्जन, जिन्होंने बंगाल का डिवीजन किया था 1905 में। याद रखिएगा, लॉर्ड कर्जन से बहुत बार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इन्होंने यही वो थे, वाइसरॉय थे उस समय जब यूनिवर्सिटी एक्ट 1904 पास किया गया था। ठीक है, लॉर्ड कर्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which governor general abolished the sati system in India? ठीक है, पूछा गया है कौन से गवर्नर जनरल ने सती प्रथा को उच्छेद किया था, भारत में से सती प्रथा को निकाला था बाहर, सती प्रथा का खात्मा किया था लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। ठीक है, तो Lord William Bentinck abolish the sati system in India. दूसरा प्रश्न है, where was Azad Hind Fauj founded? Azad Hind Fauj कहाँ बनाई गई थी? ठीक है, इसकी फाउंडेशन पड़ी थी सिंगापुर में और ये सुभाष चंद्र बोस द्वारा की गई थी। ठीक है, आज़ाद हिंद फौज सिंगापुर में किया गया था, ये भी बहुत बार पूछा जा चुका है एग्जाम में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। When India got independence who was the prime minister of England? जब इंडिया को आज़ादी मिली उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? याद रखिएगा, उस समय जो है इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे, सॉरी मैंने गलत बोल दिया। ठीक है, जब इंडिया को आज़ादी मिली उस समय इंग्लैंड के प्राइम मिनिस्टर क्लीमेंट ऑटली थे। ठीक है, क्लीमेंट ऑटली। आगे बढ़ते हैं। Who attended the second round table conference with Mahatma Gandhi? ठीक है, इसको हमने पार्ट टू में भी डिस्कस किया था कि महात्मा गांधी जो गए थे सेकेंड राउंड टेबल जो कॉन्फ्रेंस था उसमें सरोजिनी भी नायडू, सरोजिनी नायडू भी थी महिलाओं की तरफ से, याद रखिएगा सरोजिनी नायडू।
नेक्स्ट है, Who was the founder of Indian National Congress? ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस के फाउंडर कौन है? तो वो है एलन ऑक्टावियन ह्यूम। कभी आपको ए ओ ह्यूम भी देगा, ठीक है। एलन ऑक्टावियन ह्यूम को फाउंडर कहा जाता है इंडियन नेशनल कांग्रेस का। जितने भी क्वेश्चन हैं ये सभी इंपॉर्टेंट हैं, बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम में। आप अगर फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करिएगा, क्लासेस अगर अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करिएगा, ठीक है। In which battle Siraj-ud-Daulah defeated by Lord Clive? बहुत इजी सा क्वेश्चन है। तो सिराजुद्दौला को परास्त किए थे लॉर्ड क्लाइव कौन से युद्ध में, ठीक है, कौन से बैटल में? तो इसको पलासी के बैटल में हुआ था। तो बैटल ऑफ पलासी जो कि सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, ठीक है। और ये सिराजुद्दौला और लॉर्ड क्लाइव के बीच हुआ था, जिसमें अंग्रेजों की जीत हुई थी। लॉर्ड क्लाइव जीते थे और सिराजुद्दौला हार गए थे, ठीक है। तो सत्रह सौ सत्तावन में हुई थी बैटल ऑफ पलासी। आगे बढ़ते हैं। Who led Bardoli Satyagraha movement? Bardoli Satyagraha movement को जो है वो किसके लीडरशिप में हुई थी? ठीक है, बरदोली सत्याग्रह जो है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल के ही लीडरशिप में हुई थी। ये बहुत बार पूछा जा चुका है एग्जाम में। और ये जो सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं इनको आयरन मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है और उनको इंडिया का बिस्मार्क भी कहा जाता है, ठीक है। इनको बिस्मार्क इसलिए कहा जाता है क्योंकि इतनी, इन्होंने बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स को मिला करके इंडिया में एकजुट किया था, ठीक है, इसलिए इनको जो है बिस्मार्क कहा जाता है। क्योंकि उसी तरह जर्मनी ने, जर्मनी में ऑटोवन बिस्मार्क ने जैसे जर्मनी को एकत्रित किया था, उसी तरह इन्होंने इंडिया में जितने प्रिंसली स्टेट थे सबको एकजुट किया था, इस वजह से इनको बिस्मार्क भी कहा जाता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Who was the founder of Banaras Hindu University? ठीक है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के फाउंडर कौन है? और ये है मदन मोहन मालवीय। मदन मोहन मालवीय ने ही, अ, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो है उसको की थी, ठीक है। और ये यूपी में है, उत्तर प्रदेश, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। Name the governor, governor general of India who initiated the introduction of English in India. तो वो कौन से गवर्नर जनरल थे जिन्होंने इंग्लिश की शुरुआत की थी इंडिया में, ठीक है। इंग्लिश लैंग्वेज की जो भाषा जो है शिक्षा के तौर पर जो दी गई, ठीक है, उसका जो इंट्रोडक्शन किया था तो उन्होंने किया था लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, ठीक है। तो शुरुआत जो है अंग्रेजी की उसको लॉर्ड विलियम बेंटिक ने किया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, Who visited Gandhi ji in South Africa? Gandhi ji को साउथ अफ्रीका में कौन मिलने गए थे? तो उन्नीस सौ बारह में गए थे गोपाल कृष्ण गोखले जी, याद रखिएगा। उनके जो पॉलिटिकल गुरु हैं गोपाल कृष्ण गोखले, वही हो जाएगा सही।
नेक्स्ट प्रश्न है, the Indian Council Act of 1909 is also known as. देखिए इसको मैंने पार्ट टू में भी डिस्कस किया हुआ है कि जो इंडियन काउंसिल एक्ट 1902 है, 09 है, तो उसको और क्या कहते हैं, तो उसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म कहते हैं। इसके साथ अगर आपको पूछेगा तो इंडियन जो काउंसिल एक्ट जो आपका 1919 है, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, तो उसको क्या कहा जाता है, उसको मंटेक चेम्सफोर्ड रिफॉर्म कहा जाता है। उससे भी क्वेश्चन आता है। आगे बढ़ेंगे। English education was introduced in India by, देखिए इंडिया में इंट्रोड्यूस हुआ था मैकेल के द्वारा, ठीक है, जो इंग्लिश एजुकेशन है वो इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया था मैकेल के द्वारा। देखिए इससे पहले भी हमने एक क्वेश्चन पढ़ी थी, वो क्या था ना, गवर्नर जनरल इंडिया के जो कि इनिशिएट किए थे इंग्लिश को। तो ऐसा अगर पूछेगा गवर्नर जनरल का तो आपको करना है लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है, जिन्होंने कि इनिशिएशन की थी इंग्लिश को, ठीक है। और यहाँ पे दिया है इंग्लिश एजुकेशन को, तो यहाँ पे हो गया मैकेल, ओके। दूसरा है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। तो इसको लिखे कौन थे, ठीक है, वाज रिटन बाय होम, तो इसको लिखे हैं राम प्रसाद बिस्मिल जी, याद रखिएगा राम प्रसाद बिस्मिल। आगे बढ़ते हैं। Name the British Governor General introduced postage stamp in India. वो कौन से गवर्नर जनरल हैं ब्रिटेन के जिन्होंने पोस्टेज स्टैम्प को जो है इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में, तो वो है लॉर्ड डलहौजी। याद रखिएगा लॉर्ड डलहौजी हैं जिन्होंने पोस्टेज स्टैम्प को इंडिया में इंट्रोड्यूस किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the song Vande Mataram occurs in which book. तो वंदे मातरम जो है वो आनंद मठ में निकाला गया था, याद रखिएगा, बहुत बार पूछा जा चुका है ये एग्जाम में। जितने भी आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हो रहे हैं, एसएससी हो, सीजीएल हो, जितने भी आपके हो रहे हैं, ठीक है, यूपीएससी, ओपीएससी, पीपीएससी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एएसओ के लिए भी, तो इसलिए आप इसको जितने भी प्रश्न हैं इसको अच्छे से याद कर लें। कोई भी कॉम्पिटेटिव देंगे तो आपके लिए हेल्पफुल होगा। और हम हर टॉपिक के 500 प्लस क्वेश्चंस कर रहे हैं आपके साथ में, और यहाँ पर एमसीक्यूज नहीं है, डिटेल आपको जो है सही तरह से बिल्कुल करेक्ट तरीके से तो आपको सारा आंसर जो है प्रोवाइड किया जा रहा है, तो अच्छे से आप इसको याद कर लें। तो वंदे मातरम जो है वो आनंद मठ में लिखा गया है। Who was the first Governor General of Bengal? तो पूछा गया है बंगाल का, यानी बंगाल का पहला गवर्नर जनरल जो है वो कौन थे, तो वो थे वॉरेन हेस्टिंग्स। बहुत बार ये पूछा जा चुका है वॉरेन हेस्टिंग्स के बारे में, तो वॉरेन हेस्टिंग्स जो हैं वो फर्स्ट गवर्नर जनरल थे बंगाल के। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, who said earth provides enough to satisfy every man's need but not every man's greed. किसने ये बात कही थी कि पृथ्वी के पास सब कुछ है जो इंसान की ज़रूरत को पूरा कर सकती है, लेकिन उसके लोभ को पूरा नहीं कर सकती है क्योंकि इंसान स्वार्थी है। ठीक है, इस बात को कही थी महात्मा गांधी जी ने। याद रखिएगा, बहुत बार, मतलब बहुत बार रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन कि महात्मा गांधी जी ने कहा है इंसान का जो नीड है वो पूरा हो सकता है, लेकिन उसका ग्रिड जो है, उसका जो लोभ है, वो जो लालच करता है उसको पूरा नहीं किया जा सकता। इंसान हमेशा जो है और भी पाने की इच्छा रखता है, ठीक है। तो महात्मा गांधी जी ने कही थी। तो ये हमारा आखिरी क्वेश्चन था जिसमें हमने कुल ट्वेंटी क्वेश्चन डिस्कस किए, जो कि पार्ट थ्री है। इसके बाद ही आज हम आज ही अपलोड कर देंगे पार्ट फोर को, जिसमें और हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अगर ये क्लासेस आपको हेल्पफुल लग रहे हैं तो इसको प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, ठीक है। और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। जब भी हम अपलोड करेंगे क्लास तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। धन्यवाद।